Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 433। ठीक है, UPPCS के लिए, और फोकस करेंगे इसमें हम जनरल साइंस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए। तो मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? लोहा, सोडियम, ऑक्सीजन या आयोडीन? कौन सा है इनमें? ऑक्सीजन है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में जो पाया जाने वाला तत्व है वो ऑक्सीजन है। मानव शरीर के भार में जो है पैंसठ प्रतिशत ऑक्सीजन, अठारह प्रतिशत कार्बन, दस प्रतिशत हाइड्रोजन और तीन प्रतिशत नाइट्रोजन, एक दशमलव चार प्रतिशत कैल्शियम और एक दशमलव एक प्रतिशत फास्फोरस होता है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा क्या है? पैंसठ प्रतिशत ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन ऑप्शन में ही होगा तो कार्बन उत्तर लगाएंगे। निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? सबसे छोटी है कान में पाई जाती है स्टेपीज। ठीक है, और सबसे बड़ी है जांघ की फीमर। छोटी क्लास में पढ़ा होगा आपने। तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है वो स्टेपीज है, जो मनुष्य के कान में पाई जाती है, और मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है फीमर, जो जांघ में पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है? अस्थि, दंत वल्क, डेंटिन या फिर सीमेंटम। देखिए इसको बोलते हैं इंग्लिश में इनेमल। इनेमल करके आपने पढ़ा होगा। ठीक है, ये एसएससी में कई बार पूछा गया प्रश्न है। हिंदी बोलते हैं इसको दंतवल्क। तो हमारे शरीर का जो सबसे बड़ा भाग है, ठीक है, वो दंतवल्क है, मतलब कठोर भाग, जो कि दांत के शिखर पर जो है अत्यधिक कठोर, सफ़ेद एवं चमकीला सा होता है तथा मुख्यतः कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। किसका बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का। ये इनेमल। नाखून काटते समय दर्द क्यों नहीं होता? क्यों नहीं होता? क्या नाखून कैल्शियम फॉस्फेट के बने होते हैं? नाखून शरीर का बेकार हिस्सा है। नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने होते हैं जिनमें ब्लड सर्कुलेशन यानी रक्त संचरण नहीं होता। तो यही पहला वाला ही औचित्य लग रहा है। ठीक है, बेकार हिस्सा इस तरीके तो एलिमिनेट कर दो, कैल्शियम फॉस्फेट के बने होते हैं। तो देखिए नाखून जो है बाह्य कंकाल के अंतर्गत आता है, जो कि अल्फा केराटिन्स के बने होते हैं। ठीक है, तथा इन्हें काटे जाने पर दर्द का आभास नहीं होता क्योंकि यह मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा निर्मित होते हैं जिनमें रक्त का संचरण यानी जो ब्लड सर्कुलेशन है वो नहीं होता है। दांतों पर जमी परतें बनी होती हैं केवल भोजन के कणों की, केवल भोजन के कण और थूक। ठीक है, भोजन के कण, थूक और मुख अम्ल से, भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया से।
थूक या लार एक ही बात है, ठीक है। तो दांतों पर तो हमारे भोजन के कण भी होते हैं, ठीक है, थूक मतलब लार भी होती है, मुख अम्ल भी होते हैं और बैक्टीरिया भी होते ही होते हैं। तो डी सबसे अच्छा उत्तर रहेगा इसका, क्योंकि सारे कवर हो रहे हैं। तो दांतों पर जमी परतें भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया से जो है बनी रहती है, ठीक है, निर्मित रहती है। दांतों की परत की खुरचन का अध्ययन करते समय जो है एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने इसमें बैक्टीरिया की उपस्थिति का ही पता लगाया, ठीक है। बैक्टीरिया की खोज किसने की? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। और वायरस की इवानोवस्की। शल्य चिकित्सा में ऑर्थोप्लास्टी क्या है? क्या ओपन हार्ट सर्जरी है, गुर्दा प्रत्यारोपण है, रुधिर आधान है या फिर कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन है? ऑर्थोप्लास्टी है कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन। तो शल्य क्रिया में शल्य क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी जो है कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन है। ऑर्थोप्लास्टी का शाब्दिक अर्थ है जोड़ के निर्माण से। ऑर्थोप्लास्टी का उद्देश्य है दर्द से छुटकारा दिलाना, ठीक है, चलने की क्षमता को ठीक करना तथा मांसपेशियों की शक्ति को सुधार करना। अर्थराइटिस या अन्य कारणों से निष्क्रिय हो चुके जोड़ों का प्रतिस्थापन इस क्रिया में किया जाता है। किस क्रिया में? ऑर्थोप्लास्टी में। लार निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग करती है? लार करती है स्टार्च के पाचन में सहयोग। तो लार जो है, लार के पाचन कार्य देख लीजिए। लार के पाचन कार्य में शामिल है भोजन को गीला करना, भोजन की लुगदी बनाना ताकि उसे आसानी से निगला जा सके, ठीक है। लार में एमाइलेज एंजाइम होता है जो स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? किस अंग में होता है? छोटी आंत में होता है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन। तो मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, छोटी आंत में संपन्न होता है। इसके अलावा पचे हुए भोजन का अवशोषण भी या पदार्थों का अवशोषण भी छोटी आंत में ही होता है। हालांकि भोजन का पाचन मुख्य रूप से मुंह से प्रारंभ होकर बड़ी आंत तक चलता है। एक प्रश्न पूछते हैं कि भोजन का प्रारंभ शरीर के किस अंग से शुरू हो जाता है? ग्रास नली हो गया, छोटी आंत, बड़ी आंत, यकृत, मुख। तो मुंह से ही शुरू हो जाता है, ठीक है, मुंह में ही जाता है जो है लार निकलने लगती है, म्यूसिन टाइलिन निकलने लगते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट बताइए कौन सा करेक्ट है। एंजाइम मुख्यतः प्रोटीन होते हैं और एंजाइम बायो उत्प्रेरक के रूप में जैव रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित या उनकी गति को बढ़ाने का काम करते हैं क्या? बिल्कुल, एंजाइम मुख्यतः प्रोटीन होते हैं, करेक्ट है। पहला वाला स्टेटमेंट भी, दूसरा वाला भी करेक्ट है, दोनों के दोनों सही हैं, सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। शरीर के अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है आमाशय में, यकृत में, अग्नाशय में, पित्त में। आमाशय को बोलते हैं स्टोमक, यकृत को बोलते हैं लिवर और अग्नाशय को बोलते हैं पेनक्रियाज और पित्त को बोलते हैं बाइल।
इसका उत्तर है लेकिन लीवर, ऑप्शन नंबर बी, यकृत में। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है ये लीवर, ठीक है, जिसको यकृत बोलते हैं। इसका प्रमुख कार्य है रक्त में उपस्थित अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में परिवर्तित करके संचित रखना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है कार्बोहाइड्रेट के रूप में, वर्षा के रूप में, प्रोटीन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में। वर्षा ये तो एलिमिनेट करो सबसे पहले, कहाँ से आ गई है? ग्लाइकोजन के रूप में, ऑप्शन नंबर डी। तो शरीर की कोशिकाओं को कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह शुगर, वर्षा, सॉरी वसा, वो वसा ही होगा फिर ऊपर। यह शुगर, वसा, प्रोटीन की रासायनिक क्रियाओं से प्राप्त होती है और शुगर जो है शरीर में ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाती है, जो एक सरल शर्करा है और ये अवशोषित होकर रक्त से विभिन्न अंगों, ऊतकों में पहुंचती है। यकृत यानी लिवर मांसपेशियों में मुख्यतः ग्लूकोज को ऊर्जा या ग्लाइकोजन के रूप में जो है उसमें जो है वो जमा होता है। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे वसा होना चाहिए, लेकिन अपना उत्तर तो है नहीं, अपना उत्तर तो ग्लाइकोजन है, डी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। माणिक्य और नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं? क्या है माणिक्य और नीलम? एल्युमिनियम ऑक्साइड है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो माणिक्य एवं नीलम जो है कोरंडम के जवाहरात रूप हैं। कोरंडम प्राकृतिक रूप से एल्युमिनियम ऑक्साइड के क्रिस्टलीय रूप में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? इनमें ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक वही है जो सामान्य ताप पर, किसी कमरे के सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में है, यानी पारा। अच्छा, एक चीज़ और है जो कमरे के सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में रहती है, ब्रोमीन। इनको उलट पुलट करके पूछ लेते हैं, ठीक है, ब्रोमीन और पारा दो चीज़ें हैं। तो धातुएं ऊष्मा की अच्छी चालक होती हैं, धातुएं अधिकांशतः ठोस होती हैं और पारा जो है, परंतु पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहती है, ठीक है। तो दिए गए विकल्पों में जो पारा है द्रव अवस्था में धातुओं के कारण ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है, कंडक्टर है, good conductor of elect heat, ऊष्मा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। मोनोजाइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? मोनोजाइट जर्कोनियम का अयस्क नहीं है, टाइटेनियम का नहीं है, आयरन का नहीं है, थोरियम का। केरल की मोनोजाइट रेत के भंडार में बहुत थोरियम का भंडार है। तो मोनोजाइट जो है थोरियम, लैंथेनम और सीरियम का मिश्रण है और भारत में यह केरल तट पर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। केरल तट की मोनोजाइट रेत में थोरियम के प्रचुर भंडार हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर अजय अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु को पता लगाने में महत्व है या का पता लगाने में महत्व है? ठीक है, डूबने से हुई मृत्यु को पता लगाया जाता है इनमें से किस समूह के जीवों के द्वारा?
लाइकेन नहीं है इसका उत्तर, प्रोटोजोआ नहीं है, साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया बोलते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी को, ठीक है, ये भी नहीं है। डाइटम इसका आंसर है डी। तो एक कोशिकीय डाइटम जीव समूह का जो प्रयोग है साल्विन 350 परीक्षण में डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में जो है वो किया जाता है। ठीक है कि ये बॉडी कैसे जो है मरी है, ये, ये शरीर कैसे बॉडी बन गया मर गया, ठीक है, डूबने से इसकी मृत्यु हो गई इस व्यक्ति विशेष की। चलिए तो 15 प्रश्न थे ये General Science के, इनमें से 30% प्रश्न ऐसे हैं जो UPPCS ने पहले पूछे हुए हैं। ठीक है, इनकी प्रैक्टिस एक बार तो कर ही लेना। धन्यवाद।